तो फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं 90 वोल्ट से 300 वोल्ट तक का कनेक्शन, जिसमें दोस्तों रहेगा हमारा टाइमर भी रहेगा और प्लस हाई कट भी रहेगा। और दोस्तों इसमें एक चीज़ खास होने वाली ये है कि हम इसमें पाँच लूप का कनेक्शन करने वाले हैं। साथ ही में पूरा ही कनेक्शन कंप्लीट करेंगे, जैसे कि रिले का कनेक्शन और सर्किट का कनेक्शन बिल्कुल बारीकी से समझेंगे। बस दोस्तों वीडियो को कंप्लीट बात करना, आपको एक एक चीज़ यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो दोस्तों फिर वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो मैं हूँ आपका अपना भाई तौसीफ और मैं ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों हम इन रीलों को पहले समझ लेते हैं। तो दोस्तों ये है पहली रिले और ये है दूसरी रिले और ये है तीसरी रिले और ये है चौथी रिले। अब दोस्तों ये चार रिले जो यूज होंगी वो सारी की सारी 24 वोल्ट की ही यूज होंगी। ओके, अब हम इन रिले के पॉइंट के बारे में जान लेते हैं कि ये आखिर पॉइंट किस तरह कैसे करके हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ये वाला जो रिले है हमारा, ये वाला पॉइंट एनसी है तो ये एनसी पॉइंट है, और ये एनओ पॉइंट है तो ये है एनओ पॉइंट, और ये है हमारा कॉमन पॉइंट तो ये है कॉमन पॉइंट। अब दोस्तों जैसे कि ये है हमारी रिले के कॉइल पॉइंट, तो वो ये हैं दो कॉइल पॉइंट। अब दोस्तों यहाँ पर जो था रिले का हमारा क्लियर हो गया है। अब चलिए हम जानते हैं कि कनेक्शन किस तरह कैसे करके होगा। तो यहाँ पर जो हमें क्या करना है, पहली वाली रिले के एनओ पॉइंट से और रिले नंबर दो के कॉमन पॉइंट से हमें शॉर्ट कर देना है एक बार से। अब दूसरा शॉर्टिंग हमें करना है रिले नंबर तीन के कॉमन पॉइंट से और रिले नंबर चार के कॉमन पॉइंट में हमें शॉर्ट कर देना है। दोस्तों जो यहाँ पर ये शॉर्टिंग जो थी हमारी दो थी और जो कि यहाँ पर कंप्लीट हो गई हैं। अब चलिए हम जानते हैं कि ट्रांसफार्मर इसमें कौन सा यूज होगा और कितनी कितने वोल्टेज रेंज की इसमें लूप रहेंगी दोस्तों। तो हमारी ये जो लूप है दोस्तों ये हमारी न्यूट्रल वाली लूप है, मतलब कि ज़ीरो वाला लूप हमारा न्यूट्रल होता है दोस्तों। अब यह है हमारी पहली लूप एक सौ सैंतीस वोल्ट की, यह है दूसरी लूप 200 वोल्ट की, यह है तीसरी लूप 240 वोल्ट की और यह है चौथी लूप 290 वोल्ट की और जो कि लास्ट वाली 300 ही वोल्ट की है। अब दोस्तों ये है हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग, मतलब कि 24 वोल्ट की सप्लाई दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ तक ट्रांसफार्मर तो कंप्लीट हो गया। अब चलिए हम ट्रांसफार्मर को कौन-कौन सी वोल्टेज रेंज की लूप कहाँ पर अटैच करेंगे। तो सबसे पहली जो हमें लूप लगानी है वो यहाँ पर लगानी है पहली वाली रिले के एनसी पॉइंट में, मतलब कि एक सौ सैंतीस वोल्ट की। अब दूसरी लूप हम लगाएंगे दोस्तों रिले नंबर दो पे, मतलब कि रिले नंबर दो के एनसी पॉइंट पे, तो यहाँ पर हम लगाएंगे 200 वोल्ट की लूप दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हमें जो तीसरी लूप लगानी है वो हमें लगानी है रिले नंबर तीन के एनओ पॉइंट पे, मतलब कि 240 वोल्ट की दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों लूप हम अटैच कर रहे हैं और अच्छे से यहाँ पर क्लियर भी हो रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों अब हमें क्या करना है, जो हमारी चौथी वाली लूप है दोस्तों वो हमें लगानी है रिले नंबर दो के एनओ पॉइंट पे, ये रहेगी हमारी 290 वोल्ट की। अब दोस्तों जो कि हमारी जो पांचवी लूप बची है लास्ट वाली, उसको हम लगाएंगे रिले नंबर तीन के एनसी पॉइंट पे, मतलब कि 300 वोल्ट की। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो थी हमारी लूप यहाँ पर अटैच हो गई हैं सारी की सारी। अब हम दोस्तों जानते हैं कि अब सर्किट का कनेक्शन हमें कैसे करके किस तरह करना है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों हम बिल्कुल बारीकी से क्लियर करेंगे, बस बारीकी से यहाँ पर आपका क्लियर होना चाहिए दोस्तों। तो जैसे कि दोस्तों हमें क्या करना है, पहली वाली जो रिले का एक पॉइंट, दूसरी वाली रिले का दूसरा पॉइंट, तीसरी वाली रिले का तीसरा पॉइंट और चौथी वाली रिले का चौथा पॉइंट, मतलब कि एक ही वायर से हम एक एक पॉइंट को शॉर्ट कर लेंगे, मतलब कि चारों रिलों के एक एक पॉइंट एक वायर से शॉर्ट कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा क्या, कॉमन पॉइंट। तो दोस्तों जैसे कि ये हमारा यही कॉमन होता है, रिले कॉमन, ओके। तो अब दोस्तों हमें क्या करना है, अब यहाँ पर सर्किट में अच्छे से समझना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो नज़र आ रही है जो दो पॉइंट, मतलब कि ये जो दो पॉइंट है दोस्तों, यहाँ पर जो है हमें 24 वोल्ट की सप्लाई देनी है। कौन सी, जैसे कि ये वाली हमारी जो मेन ट्रांसफार्मर से जो 24 वोल्ट की सप्लाई निकली हुई है, यही सप्लाई हम अपने सर्किट में कनेक्ट करेंगे दोस्तों। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आपको ये वाला जो तीसरा वाला जो पॉइंट नज़र आ रहा है, मतलब कि CO, तो CO का मतलब ये हुआ है कि कॉमन। तो दोस्तों जैसे कि हमने ये कॉमन जो बनाया है अपना रिले कॉमन, यही वाला वायर हम कनेक्ट कर देंगे दोस्तों। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आपको ये वाला जो पॉइंट नज़र आ रहा है, मतलब कि चार नंबर का पॉइंट, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है, इनपुट टू, मतलब कि इनपुट टू का मतलब ये हुआ है कि हमारा जो रिले के दूसरी वाली रिले का जो वायर है दोस्तों, वही वायर हम यहाँ पर कनेक्ट कर देंगे, मतलब ये वाला जो वायर है कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनपुट वन करके लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर इनपुट वन, तो इनपुट वन का मतलब ये हुआ है कि रिले वन का मतलब कि जो हमारी पहली वाली रिले का जो ये वायर निकला हुआ है, यही वाला वायर हम कनेक्ट कर देंगे। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस तरह से यहाँ पर ओपी करके नज़र आ रहा है, मतलब कि ओपी का मतलब ये हुआ है कि आउटपुट, तो आउटपुट का मतलब ये हुआ है सीधा सीधा कि रिले नंबर तीन का वायर हम कनेक्ट कर देंगे, मतलब कि हमारी तीसरी वाली जो रिले है वो आउटपुट रिले है दोस्तों। अब दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कट लिखा हुआ है, तो सीधा सीधा आप समझ सकते हैं कि कट का मतलब ये हुआ है कि हाई कट वाली रिले या टाइमर वाली रिले। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं चौथी वाली जो रिले का जो एक वायर निकला हुआ है, यही वाला वायर हम कट पे कनेक्ट कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ तो, तो कंप्लीट हो चुका है। चलिए अब हम थोड़ा सा इसके बारे में भी क्लियर कर लेते हैं।
कि जैसे कि हमें ये जो दो टर्मिनल नज़र आ रहे हैं, ये दोस्तों टाइमर को स्विचिंग करने के लिए है। मतलब कि जैसे कि हमारे स्टेबलाइजर में अगर टाइमर लगा हुआ है और हम टाइमर का अगर वेट नहीं करना चाह रहे हैं, मतलब कि हमें तुरंत ही लाइन मिल जाए, तो दोस्तों हम क्या करेंगे, एक दूसरे से शॉर्ट कर देंगे, तो हमारा जो टाइमर होगा वो कट जाएगा दोस्तों तुरंत, और हमें तुरंत ही सप्लाई मिल जाएगी आउटपुट। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये तीन टर्मिनल हमें और नज़र आ रहे हैं पड़ोस में ही। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हम अपनी एलईडी भी कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तो, तो कंप्लीट हो गया है और रिले का कनेक्शन भी कंप्लीट हो गया है और सर्किट का भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब हम चलिए जानते हैं इसमें कि इनपुट कहाँ से और आउटपुट कहाँ से दोस्तों। तो दोस्तों हमारा जो आउटपुट है वो चार नंबर रिले के एनओ पॉइंट से, मतलब कि यहाँ से हमारा आउटपुट है, और इनपुट दोस्तों हमारा है पहली वाली रिले के कॉमन पॉइंट से, मतलब कि यहाँ से हमारा इनपुट है दोस्तों। अब दोस्तों बात यहाँ पर यह आ जाती है कि अगर अभी भी अगर अच्छे से नहीं क्लियर हो पाया है या आप अगर अच्छे से अभी भी नहीं समझ पाए हो इन कनेक्शन को, तो दोस्तों मैंने इसका प्रैक्टिकल भी कनेक्शन करके दिखाया है। अगर उस वीडियो को आप देखना चाहते हैं या चेक करना चाहते हैं या आप ये जानना चाहते हैं कि ये कैसा चल रहा है कैसा नहीं चल रहा है, तो दोस्तों वीडियो का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को चेक कर सकते हैं और वीडियो का आनंद ले सकते हैं। तो दोस्तों वैसे तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पर मेरे हिसाब से पूरी जानकारी और कनेक्शन सारा कुछ कंप्लीट हो गया है दोस्तों, और आपका क्लियर भी हो गया होगा दोस्तों।
दोस्तों।
दोस्तों ये वीडियो जरा सी भी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और चैनल पर अगर नए हो या पुराने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों अगर जरा सा भी अगर कुछ भी आपको लगता हो कि अधूरा कुछ रहेगा हो तो दोस्तों मैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। तो फिर दोस्तों फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपनों अपनों का ख्याल रखिएगा दोस्तों।